हेलो, तो यहाँ पे देखिएगा बैंक निफ्टी का चार्ट लगा रखा है। बैंक निफ्टी के अंदर ना काफ़ी बढ़िया से डाउनफॉल हमें देखने मिला है। क्या मिला है? काफ़ी बढ़िया से डाउनफॉल हमें देखने मिला है। अब ये इतना बड़ा डाउनफॉल के बाद क्या लगता है आपको, क्या मार्केट ऐसे ऊपर जा पाएगा या फिर कंटिन्यूसली मार्केट ऐसे नीचे आने के लिए रेडी हो रहा है? अब कहीं ना कहीं अगर हम देखेंगे तो जो बैंक निफ्टी है उसके अंदर जिसने भी अभी पीई का पोजीशन बनाया होगा उसके लिए कहीं ना कहीं एक काफ़ी बढ़िया सी चीज़ यहाँ पे हो सकती है, क्योंकि मार्केट का जो सेंटिमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा निगेटिव है। क्या है? निगेटिव है। इसका मतलब ये हो जाता है कि मार्केट को अगर नीचे जाना है तो वो कंटिन्यूसली और भी नीचे जाएगा एंड 49,700 वाले जो टारगेट्स है वो इजीली हमें यहाँ पे अचीव होते हुए दिख सकते हैं। लेकिन अगर बैंक निफ्टी में यहाँ पे किसी ने सीई साइड का परचेसिंग किया होगा तो फिर क्या होगा, क्या वो वेट कर पाएगा या फिर उसे एग्जिट करना पड़ेगा, उसके बारे में बात करेंगे। अब उसी के साथ साथ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये क्या है, ये है हमारा टोटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल। कौन सा चैनल है ये? टोटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल, जिसके अंदर लगभग 12,000 के आसपास मेंबर्स ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं एंड इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले सेक्शन में जो है वो मिल जाएगा। ओके, आज भी हमने यहाँ पे एक लेवल अपडेट किया था 529 के आसपास एंड इसका अगर आप हाई देखोगे तो लगभग 1050 का कुछ हाई लग चुका है। तो काफ़ी बढ़िया से प्रॉफिट जो है यहाँ पे ऑलरेडी जनरेट हो चुके हैं। लगभग जो है 1100 भी उसने क्रॉस किया था। लेकिन अभी ये वाली जगह पे आने के बाद क्या हमें यहाँ पे पुट साइड का एंट्री प्लान करना चाहिए या फिर हमें यहाँ पे नेक्स्ट सी साइड का एंट्री प्लान करना चाहिए? अगर आप ध्यान से देखते हो तो ये वाली जो लेवल्स है ना, यहाँ से 49,900 के जो बड़े टारगेट्स रहेंगे ना वो तो हमारे जैसे ही क्रॉस हो जाएगी मार्केट के लिए, तो मार्केट नॉन स्टॉप ऊपर की ओर निकलेगा 50,200 के लेवल्स के पास में। कौन सी? 50,200, मतलब जो बैंक निफ्टी है वो 50,200 के लेवल के पास में वहाँ पे जा सकता है। अगर उससे यहाँ से नीचे की ओर आना है, मतलब अगर उसे यहाँ पे डाउनफॉल करना है तो डाउनफॉल के वक्त उसे क्या करना पड़ेगा, कंटिन्यूएशन में डाउनफॉल जाना पड़ेगा। 49,825 के लेवल्स को वहाँ पे टच करना पड़ेगा। अगर वो इस लेवल्स के आसपास यहाँ पे आ सकता है, अगर वो इस लेवल्स को यहाँ पे टच कर सकता है, कौन सा, बैंक निफ्टी, तो जाकर के हम ये कह सकते हैं कि जितने भी लोग यहाँ पे सीई के लिए वेट कर रहे थे वो सब लोग वहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे। न्यू पीई मेंबर्स जो है वो उनका एंट्री बनाना शुरू कर देंगे एंड उसके बाद में कहीं ना कहीं मार्केट 49,722 के लेवल्स के आसपास वहाँ पे जा सकता है। तो ये तो हो जाएगी खैर एनालिसिस जो मार्केट अभी दिखा सकता है निफ्टी बैंक में। लेकिन उसी के साथ साथ अगर हम देखेंगे कि जो निफ्टी बैंक है उसमें अगर क्विक एंट्री प्लान करना है तो वो क्विक एंट्री कौन से लेवल से प्लान किया जा सकता है। तो अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखते हैं तो हमारा जो क्विक एंट्री का लेवल रहेगा वो लगभग कहीं ना कहीं इन लेवल्स के पास में रहेगा। अगर बैंक निफ्टी जो है वो इन लेवल्स के आसपास यहाँ पे घूमता रहता है एंड अगर वो ये वाली लेवल जो कि है 49,870 को अगर वो ब्रेक करता है, क्या करता है बोला मैंने, अगर वो ब्रेक करता है इस लेवल्स को एंड यहाँ से अगर वो ऊपर निकलने की कोशिश करता है तब जाकर के हम ये कह सकते हैं कि 49,890 के जो लेवल्स है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे अचीवेबल हो जाएगी। एंड अगर वो यहाँ से नीचे की ओर आने की कोशिश करता है तब जाकर के हम ये भी कह सकते हैं कि 49,900 ये जो सेकेंड इंपॉर्टेंट लेवल्स है कहीं ना कहीं मार्केट डाउन साइड में उस लेवल्स के पास जा कर के वेट करने की कोशिश कर सकता है।
तो फिलहाल ये है निफ्टी बैंक का वन मिनट का टाइम फ्रेम का एनालिसिस। जो क्विक वहाँ पे ट्रेड लेना चाहते हैं, जो क्विक वहाँ पे एग्जिट करना चाहते हैं, उनके लिए ये लेवल्स काफ़ी बेहतरीन हो सकते हैं। उसके बाद में अगर आप ऊपर की साइड से देखोगे या अगर नीचे की साइड से भी देखोगे तो कहीं ना कहीं मार्केट के लिए ये लेवल्स इंपॉर्टेंट रहेगी 49,820। जैसे ही इसका ब्रेकआउट होता है तो 49,720 के टारगेट्स हमें वहाँ पे देखने मिल सकते हैं। लगभग 100 पॉइंट्स का ये टारगेट हमारा हो सकता है। अब इतना बड़ा टारगेट क्या ये अचीवेबल है या फिर नहीं है, तो definitely yes it is achievable. वो टारगेट वहाँ पे आसानी से अचीव हमारा हो सकता है। उसके बाद में यहाँ पे मार्केट के लिए ऐसे कौन से लेवल है जो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं कल के दिन के लिए ट्रेड करने के लिए। अगर अभी आप यहाँ पे देखोगे तो जो भी हमने कल के वीडियो में आपको बताया था, जो हमने एनालिसिस किया था, उस अकॉर्डिंगली अगर आप देखोगे एनालिसिस के अकॉर्डिंगली तो मार्केट ने क्या किया है, मार्केट ने अपने दोनों लेवल्स को यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से सपोर्ट लिया है एंड उन दोनों लेवल्स के सपोर्ट को मार्केट ने ब्रेक भी यहाँ पे किया हुआ है। ठीक है, तो दोनों लेवल्स के सपोर्ट को मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक किया एंड उसके बाद मार्केट कहीं ना कहीं जो है डाउन साइड का मोमेंटम में चले गया। ओके, अच्छा खासा ऊपर गया, फिर दोनों साइड के लेवल्स को मार्केट ने ब्रेक भी किया एंड यहाँ से भी मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन वहाँ पे नहीं जा पाया एंड कंटिन्यूसली मार्केट नीचे आया। अब यहाँ पे आने के बाद भी मार्केट ने क्या किया, बहुत टाइम तक अपना टाइम स्पेंड वहाँ पे किया, बहुत टाइम मार्केट वहाँ पे रुका रहा। उसके बाद कहीं ना कहीं फिर मार्केट इन लेवल्स के आसपास यहाँ पे आया, इन इन लेवल से मार्केट जो है वो नीचे जाने की कोशिश कर रहा था। अब जैसे मार्केट यहाँ पे इन लेवल्स के आसपास आता है तो मार्केट के अंदर हमें देखने मिलता है कि कहीं ना कहीं जो कंटिन्यूएशन डाउनफॉल है वो यहाँ पे हमें देखने मिला। कौन सा डाउनफॉल? कंटिन्यूएशन जो डाउनफॉल था वो इस लेवल्स के आसपास हमें देखने मिला। यहाँ से मार्केट कंटिन्यू डाउनफॉल का मोमेंटम करते हुए नीचे की ओर चलते गया। ओके, अब ये तो हो गई बात खैर निफ्टी बैंक की। निफ्टी बैंक इस तरीके से नीचे के मोमेंटम देखता है, नीचे की साइड का मोमेंटम देता है, हर एक चीज़ उसके बारे में इंफॉर्मेशन। अब यहाँ पे हमें क्या देखना है कि निफ्टी बैंक को अगर ऊपर की ओर जाना है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या रहेगी, ऊपर की ओर जाते वक्त ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके ऊपर उसे फोकस रखना चाहिए एंड क्या वो चीज़ें हैं जो उसके लिए काम आ सकती है। अब जैसे मैंने बताया कि ये जो हमारा Free Telegram चैनल है, यहाँ पे आकर के आप डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिए, ये टोटली फ्री टू ज्वाइन होता है। अब देखिए जो यहाँ पे निफ्टी है ना, तो निफ्टी के अंदर ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें है जो हमें यहाँ पे ध्यान रखनी चाहिए। निफ्टी के लिए जो क्विक एंट्री लेवल्स रहेगी वो कौन सी जगह से रहेगी वो भी हमें ध्यान से देखना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि इसकी जो क्विक एंट्री लेवल्स रहेगी ना वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहेगी एंड थोड़ा सा डिस्टर्बिंग रहेगी। तो क्विक एंट्री लेवल्स के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें हैं वो हम समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे देखिएगा, तो ये जो लेवल्स है ना यहाँ पे अच्छा खासा सपोर्ट लेवल्स के आसपास आ रहे हैं, मतलब कि 24,120 से लेकर के 24,130, तो ये दोनों लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ में यहाँ पे एक और लेवल है जो 24,118 के पास में है। तो ये तीनों लेवल्स अगर आप देखोगे तो कंटिन्यूएशन में क्या कर रहा है, ये ऊपर की साइड जाने की कोशिश कर रहा है। अब इसके लिए इंपॉर्टेंट ये जोन है कि 24,145 से लेकर के 2135, ये जोन के ऊपर अगर वो निकलने की कोशिश करता है निफ्टी बैंक तो निफ्टी 50, तो वो ऊपर की साइड में 24,162 के लेवल्स के पास जा सकता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ऊपर की साइड में अगर मार्केट निकलने की कोशिश करता है तो ये सभी लोग इन सभी लेवल्स का जो है वो ब्रेकआउट उसे चाहिए। अगर इन सभी लेवल्स का ब्रेकआउट उसे नहीं मिल पाता तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन वाला जोन वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। एंड अगर आप अभी लेवल्स देखोगे तो यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है। इसका मतलब मार्केट के अंदर क्या हो रहा है कि जो रिजेक्शन का जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। एंड अगर रिजेक्शन का लेवल यहाँ पे इंक्रीज होता है तो इसका मतलब क्या होता है कि जो निफ्टी 50 है उसके अंदर कन्फ्यूजन बढ़ जाता है। ओके, तो अगर यहाँ पे कन्फ्यूजन बढ़ रहा है निफ्टी 50 के अंदर तो फिर क्या होने वाला है, निफ्टी 50 का अगर कन्फ्यूजन यहाँ पे बढ़ चुका है तो इसका मतलब सिंपल सी चीज़ यहाँ पे ये हो जाती है कि इस कन्फ्यूजन के अंदर आपको अगर ऊपर की साइड के लेवल्स का प्लान करना है तो फिर आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा 24,175 का। अगर यहाँ पे हमें अच्छा खासा ब्रेकआउट मिलता है तो हम टारगेट 24,190 के लिए जा सकते हैं एंड उसके बाद में 24,188 ये दोनों टारगेट्स हमें वहाँ पे देखने मिलेंगे। और उसी तरीके से जो डाउन साइड के टारगेट्स रहेंगे तो डाउन साइड के लिए थोड़ा सा मैं इसे जूम आउट करता हूँ, आपको डाउन साइड के टारगेट बता दूँ। डाउन साइड टारगेट्स के लिए 24,101 का लेवल रहेगा। तो बड़ा लेवल्स डाउन साइड में ये रहेगा एंड ऊपर के साइड में जो बड़ा लेवल्स रहने वाला है वो रहेगा 24,185 का। तो I hope अभी आपको दोनों साइड में दोनों लेवल्स इंपॉर्टेंट पता चल चुके होंगे कि निफ्टी 50 में करना क्या है एंड निफ्टी बैंक में हमें क्या करना है। तो दोनों साइड से जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो भी इंपॉर्टेंट लेवल्स है हमारे, वो आपको पता चल चुके होंगे कि कौन से कौन से है, कौन सी कौन सी जगह पे है एंड कहाँ पे क्या क्या करना चाहिए। ओके, तो फिलहाल तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि आपको इस पर ध्यान रखना है एंड उसके बाद में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेगी लाइव मार्केट में वो उसके बारे में इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी हमारे फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में। तो डेफिनेटली ये वाला जो Free Telegram वाला चैनल है यहाँ पे आकर के आप डेफिनेटली ज्वाइनिंग कर सकते हो।